सरपंचों से जुड़ी बड़ी खबर आपको बता दें तो etendering से जुड़ी बड़ी खबर, सीएम से मिलने का वक्त मिलने के बावजूद भी अपनी मांगों पर अड़े हैं सरपंच। तीसरे दिन भी सड़क पर धरना लगाकर सरपंच बैठे हैं। panchkula में सड़क ब्लॉक होने से आम लोग परेशान हैं। तो सड़क ब्लॉक है, तीन दिन से रास्ता बंद है, ओएसडी की अपील के बाद भी सरपंच सड़क से नहीं उठे। तो सीएम से मिलने का वक्त मिल चुका है, उसके बावजूद भी सरपंच उठने को तैयार नहीं है। सरपंचों का कहना है कि जब तक सीएम से मिल नहीं लेते, मुलाकात नहीं हो जाती, तब तक धरना तो जारी रहेगा। तो बड़ी खबर आपको panchkula से हम बता दें, चंडीगढ़ panchkula बॉर्डर पर सरपंच बैठे हैं, तीन दिन हो गए हैं, आज तीसरा दिन है, लेकिन सरपंच उठने को तैयार नहीं है। तो 9 मार्च को सीएम manoharlal से इनकी मुलाकात होगी, क्योंकि कल पंचायत एसोसिएशन haryana के प्रतिनिधिमंडल की डीआईजी ओम प्रकाश नरवाल के साथ बातचीत हुई थी। सीएम से मिलने का इन लोगों ने टाइम मांगा तो टाइम दे दिया गया 9 मार्च का, लेकिन सरपंच एसोसिएशन का कहना है कि 9 मार्च का वक्त दिया गया है और जब तक मांगे पूरी नहीं होती धरने से नहीं उठेंगे। तो 9 मार्च तक panchkula चंडीगढ़ हाउसिंग बोर्ड चौक पर बैठे रहेंगे, ये ऐलान कर दिया गया था। चलिए न्यूज रूम आपको लिए चलते हैं, हमारे विशेष संवाददाता सुशील सिंह हमारे साथ इस वक्त लाइव जुड़ गए हैं। सुशील, सीएम से मिलने का वक्त निर्धारित हो चुका है, टाइम दिया जा चुका है, लेकिन उसके बावजूद भी सरपंच है कि सड़क से उठने को या धरना खत्म करने को तैयार नहीं है।
अब बिल्कुल ज्योति, देखिए इस संदर्भ में मेरी अभी बात हुई थी सरपंच एसोसिएशन से, तो उन्होंने साफ तौर पे कहा कि सरकार ने समय दिया है, मुख्यमंत्री समय दिए हैं, इससे पहले भी कई राउंड की बैठक हो चुकी है, लेकिन वार्ता हमेशा विफल रही है। ऐसे में यह कहीं ना कहीं उन्हें हटाने की बात है और साजिश है कि उन्हें वो हट जाए, उसके बाद फिर वार्ता विफल होगी। तो इस बार जब तक उनसे बातचीत नहीं हो जाती तब तक वो हटने को तैयार नहीं है।
जी।
यानी जब तक 9 मार्च को मुख्यमंत्री से मुलाकात होगी तब तक यहाँ ये पक्के धरना जमा के बैठेंगे। अब दूसरी तरफ जरा देखिए, एक विडंबना ही कहेंगे कि चाहे वो किसान आंदोलन हो या फिर सरपंच आंदोलन कर रहे हैं, और तमाम जो लोग हैं उनको कितनी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। खासकर जहां ये लोग धरने पे बैठे हैं वहां की तस्वीर देखें, आस पास के लोगों से अगर बात करें, उनकी जिस तरह से दुख दर्द सामने आ रहे हैं उससे साफ लग रहा है कि इन सरपंचों के आंदोलन में आम आदमी पीस रहा है और खासकर वे लोग पीस रहे हैं जो कहीं ना कहीं ये उस रा, उन रास्तों का इस्तेमाल करते हैं या उस लोकेलिटी में रहते हैं। तो एक बड़ी विडंबना है कि ब्यूटीफुल सिटी के नाम से चंडीगढ़ मशहूर है और वहां panchkula बॉर्डर पर जिस तरह से देखा जा रहा है और जो कुछ देखा जा रहा है कि किस तरह से सरपंच और सरकार की लड़ाई में आम जनता पीस रही है, निश्चित तौर पे यह, अ, काबिल करने की बात है और कहीं ना कहीं सरपंच एसोसिएशन को भी इस दर्द को समझने की आवश्यकता है।
बिल्कुल सुशील, इस बार तो कह दिया गया कि जब तक मांगे पूरी नहीं होंगी तब तक धरना तो खत्म नहीं होगा, यानी कुल मिलाकर लोग परेशान होंगे, सरकार पर दबाव बनेगा, ये प्रयास है सरपंचों का।
जी देखिए, सरकार के तरफ से कंटिन्यू अपील किया जा रहा है कि जो उनकी वार्ता है, जो बातचीत है, जो उनकी समस्या है, बातचीत से इसे इसका समाधान निकाला जाएगा। और यही वजह है कि तमाम, चाहे मिलने की, चाहे वो ओएसडी मिल रहे हो या फिर पंचायत की तरफ से, सरकार की तरफ से प्रतिनिधि मिल रहे हो, अब मुख्यमंत्री ने भी समय दे दिया है। और इसी जो लोगों को दिक्कतें हो रही हैं उन्हीं के मद्देनजर मुख्यमंत्री की भी अपील है उनसे कि वे लोग मिल, मिलने के बाद उनकी बातें सुनी जाएगी और उन पर अमल किया जाएगा, लेकिन तब तक वो रास्ता छोड़ दें, वहां से वो वैकेट करे जगह को, और लोगों को जो परेशानी हो रहा है उससे कहीं ना कहीं लोगों को राहत मिले।
जी।
लेकिन अभी सरपंच इस मूड में कतई नहीं दिख रहे हैं और उनका साफ कहना है कि जब तक उनकी मांगे मान नहीं ली जाएगी तब तक वो यहाँ धरना लगाकर बैठेंगे। और इसको प्रदेश के तमाम जिलों में एक कॉल भी किया गया है जो एसोसिएशन के लोग हैं कि वहां पहुंचे और तन मन धन से वो मदद करें इस धरने को, इस प्रदर्शन को, ताकि सरकार पर विशेष दबाव बनाया जा सके।
जी।
जी
सुशील, एक तारीख को जब Bhupeshwar Dayal OSD to CM पहुंचे थे हाउसिंग बोर्ड, तब सरपंचों की ओर से कहा गया कि सीएम हमसे मिलें या सीएम हमसे बात करें, उसके बाद हम यहां से उठेंगे। लेकिन अब तो सीएम भी टाइम दे चुके हैं, उसके बाद कितना जायज आप मानते हैं इस तरह से धरना जारी रखना?
देखिए देखिए ज्योति, अगर हम इसको ऐसे देखें तो जब लाठीचार्ज की घटना हुई है, कोई पहली बार नहीं, इससे पहले भी जब प्रदर्शन पे हो रहे थे और उसमें यह भी देखा गया कि कई पुलिसकर्मी भी घायल हैं और कई सरपंच भी यह बात मान रहे थे कि कहीं ना कहीं कुछ ऐसे तत्व हैं जो इस धरने में, इस प्रदर्शन में वो इंडल्ज हुए हैं, घुसे हैं और वो कहीं ना कहीं खराब करने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म।
और यही वजह है कि जब बातचीत होती है, बातचीत के बाद जब सरपंच वहां पहुंचते हैं धरना स्थल पे और तमाम लोगों से जब बातचीत की जाती है तो वो कहीं ना कहीं विफल होता है और उनकी वो तैयार नहीं होते। और इस पूरे मामले को जिस तरह से पॉलिटिकलाइज किया जा रहा है उससे साफ लग रहा है कि प्रदेश के लिए एक बड़ा मुद्दा बना हुआ है और कहीं ना कहीं विपक्षी दल इसको भुनाने में लगे हुए हैं। जो आम लोगों की समस्या है उससे कहीं किसी का सरोकार नहीं, बल्कि केवल और केवल उसे भुनाने की कोशिश है। और यही वजह है कि इनके कहने के बावजूद भी कि मुख्यमंत्री इनसे मिल रहे हैं, इन्होंने डिमांड किया था और मुख्यमंत्री ने समय भी दे दिया, उसके बावजूद भी ये लोग धरना स्थल छोड़ने को तैयार नहीं, उस जगह को वैकेट करने के लिए तैयार नहीं है।
जी।
जी।
तो सुशील, अब क्या मानकर चलें कि कम से कम चूंकि एक बार तो शुरुआत में तो रोकने का प्रयास किया गया था चंडीगढ़ पुलिस की ओर से, जब चंडीगढ़ में प्रवेश का ये लोग प्रयास कर रहे थे, तो अब कम से कम 9 मार्च तक तो नहीं उठने वाले हैं जब तक सीएम से बातचीत नहीं होती।
देखिए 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 ज्योति,
और बातचीत में क्या रहता कि ये भी देखना होगा।
देखिए ज्योति, बीच में त्योहार है और मुझे जो लगता है कि होली का त्योहार है और अमूमन हम ये कहें कि देश का सबसे बड़ा त्योहार के रूप में होली होता है और तमाम जो सरपंच जो प्रदर्शनकारी हैं, चूंकि ये haryana है और haryana में खास तौर पर इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाता है, तो जिस तरह से सरकार अपील कर रही है, मुझे लगता है कि जरूर सरपंच एसोसिएशन इस बात को जरूर समझेगा कि एसोसिएशन इस बात को जरूर समझेगा, क्योंकि मुख्यमंत्री खुद मिलने के लिए समय दे रहे हैं, तो निश्चित तौर पर और इनको इस त्योहार को देखते हुए मद्देनजर मुझे लग रहा है कि जरूर ये रास्ते को इन्होंने वैकेट करेंगे और 9 तारीख का जरूर ये एसोसिएशन इंतजार करेगा कि जब वार्ता हो, वार्ता में मुख्यमंत्री के सामने ये अपना पक्ष रखेंगे और लगता है कि जरूर मुख्यमंत्री के साथ बैठक सफल जरूर होगी, चूंकि बीच का रास्ता जरूर निकलेगा। इनकी डिमांड पे भी अगर आप गौर करेंगी तो देखेंगी कि ये भी बीच
जी नहीं, इसमें गौर करने की बात सुशीला, बात भी पूरी कीजिएगा आप। सरपंच बीच का रास्ता निकालने को तैयार की नहीं है। सरकार तो कहती है कि आप लोग आए। कल भी सीएम ने कहा बल्लभगढ़ में कि अगर कोई खराबी है, खामी है तो मुझे समझाएं, हम उस पर विचार करेंगे।
नहीं, देखिए,
लेकिन सरपंचों की एक जिद है, इसे हट हम कह सकते हैं कि ये जिद है कि पूरी तरह से फैसला वापस ही लिया जाए, उससे पहले तो लड़ाई खत्म नहीं होगी।
नहीं, देखिए, कई ऐसे, हम इसमें ये ज्योति नहीं कहेंगे कि पूरा का पूरा haryana का सरपंच समाज इसमें शामिल है। कई ऐसे सरपंच हैं जिनको ये बात पता है और दो मुख्य, वैसे डिमांड बहुत है, लेकिन दो जो मुख्य डिमांड है जिसका लगातार हम जिक्र कर रहे हैं, उसमें राइट टू रिकॉल है और etendering है।
हाँ।
etendering में दो लाख तक की राशि से ऊपर का मसला है। कई सरपंच, हालांकि जब हमारी बात होती है उनसे तो नाम वो ये कहते हैं कि वो चाहते हैं कि भ्रष्टाचार खत्म हो, लेकिन जो दो लाख तक की राशि है, दो लाख में क्या होता है, सरकार को इसको और आगे बढ़ाना चाहिए। यानी अगर सरकार इन्हें पांच लाख या छह लाख करती है तो निश्चित तौर पे सरपंच मान जाएंगे कि छह लाख तक का काम सरपंच अपने कोटे से, अपने मद से, अपने तहत कराएंगे और उसके बाद होगा वो etendering होगा। और ये अमूमन देखिए, चाहे जीएमडीए का बात करें या निगम की बात करें या कोई भी सिविक एजेंसी है, वहां प्रक्रिया यही होती है कि उसे etendering में जाना होता है, जो बड़े काम होते हैं, ज्यादा पैसों के काम होते हैं। और ये बात बखूबी सरपंच भी समझते हैं कि जो मोटा काम है जिसमें ज्यादा पैसा का खर्च आता है तो वो काम etendering के तहत ही होता है, जिसमें कहीं ना कहीं ट्रांसपेरेंसी हो। और मुख्यमंत्री भी इस बात को बखूबी से कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं वो ट्रांसपेरेंसी चाह रहे हैं, भ्रष्टाचार नहीं चाह रहे हैं। तो अब लेकिन दो लाख की राशि है, दो लाख में कुछ नहीं होता, तो मुझे लग रहा है कि अगर बैठक में इस राशि को और ऊपर किया जाए, यानी चार से पांच लाख या दस लाख तक की अगर सीमा जाती है तो निश्चित तौर पर सरपंच मानने को तैयार हैं। दूसरा जो इनका सबसे बड़ा डिमांड है कि राइट टू रिकॉल को वापस लिया जाए।
जी
प्रदेश देश में कई राज्य हैं, ग्यारह राज्य ऐसे हैं ज्योति जहां पे राइट टू रिकॉल पहले से लागू है और उस तर्ज पे haryana में इस बार पहली बार लागू किया गया है। तो मुझे लग रहा है कि सरकार की तरफ से अगर समझाया जाए और अच्छे वे में कन्वे किया जाए तो निश्चित तौर पर सरपंच एसोसिएशन मानने को तैयार हो सकता है।
ठीक है सुशील, एक बात ये भी है कि देखिए मांगे जायज के नहीं है, ये चर्चा का विषय हो सकता है, लेकिन तरीका कितना ठीक है। जब सरकार ये कह रही है, भूपेश्वर दयाल की ओर से कहा गया कि आप शालीमार ग्राउंड में बैठ जाइए, आप किसी और जगह पर धरना दीजिए, लेकिन उसके बाद भी उस रास्ते से जो कि चंडीगढ़ और पंचकुला बॉर्डर के, जहां काफी संख्या में लोग चंडीगढ़ से पंचकुला जाते हैं, पंचकुला से चंडीगढ़ जाते हैं, वहां तीन दिन से धरना देना, इस पर सवाल जरूर उठते हैं।
हाँ देखिए ज्योति, अमूमन हम देखते हैं कि जब भी कोई आ, किसी में रोष हो, किसी समाज में, किसी व्यक्ति में, तो सबसे ज्यादा नुकसान सरकारी संपत्तियों का करता है और अपने उस आ, कहें कि अधिकार का दुरुपयोग करता है जो संविधान उसे देता है। और यह देखा जाता है तमाम स्थानों पे, आपने धरना प्रदर्शन भी कवर किया होगा, हम लोग भी कवर करते हैं और हम देखते हैं कि वहां सबसे पहले लोग सड़कों पर बैठते हैं, सरकारी संपत्ति का नुकसान करते हैं, जबकि यह कहीं ना कहीं जायज नहीं है।
अधिकार का जिक्र करते हुए लोग बैठ जाते हैं लेकिन कर्तव्य भूल जाते हैं। और निश्चित तौर पे ये शब्द इसलिए भी मैं कहूंगा कि हमने कई प्रदर्शन किए, कवर किए हैं और किसान आंदोलन भी देखा है कि किस तरह से कितने समय तक लोगों को कई परेशानियों से गुजरना पड़ा था। और आज भी हम लोग यहाँ गुरुग्राम में हैं, जो लोग पंचकुला में हैं और जहां प्रदर्शन चल रहा है आसपास में जो लोग होंगे उनको कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ता होगा वह निश्चित तौर पे वे लोग बखूबी जानते हैं। और शायद यही वजह है कि सरकार काफी गंभीर है इस मसले को लेकर और जल्द से जल्द जल्द इस समस्या का समाधान चाहती है।
बिल्कुल।
और यही वजह है कि 9 तारीख का होली के ठीक बाद इनसे मिलने की का समय भी दिया गया है।
चलिए, बहुत शुक्रिया सुशील, ये पूरी जानकारी आपने दी, बातचीत आप कर रहे थे। सुशील हमारे संवाददाता बता रहे थे कि फिलहाल क्या स्थिति है, क्योंकि तीन दिन हो गए हैं और हाउसिंग बोर्ड पर सरपंच बैठे हैं, मांगे कितनी ठीक है, सरकार भी सिरे से खारिज नहीं कर रही, हम चर्चा करने को तैयार हैं, सुझाव दीजिए, खामियां अगर कुछ है तो सीएम भी बड़प्पन दिखाते हुए कह रहे हैं कि हम खामियां दूर करने को भी तैयार हैं, लेकिन उसके बावजूद भी तीन दिन से धरना लगातार जारी है। इसके साथ।